नमस्कार दोस्तों, राज किसान साथी पोर्टल पर जो भी किसान अभी तारबंदी योजना के लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, उसमें बहुत सारे लोग हैं जो ये गलती कर रहे हैं, बहुत सारे किसान एक कॉमन गलती कर रहे हैं, जो कि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप तारबंदी योजना के लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर दिया है या करने वाले हैं तो आपको दोस्तों कौन सी गलती नहीं करना है जिसकी वजह से आपका फॉर्म है जो रिजेक्ट ना हो। अभी है जो फॉर्म रिजेक्ट होंगे उन्होंने अगर ऑलरेडी गलती कर रखी है तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप तारबंदी योजना का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो जो इसके पात्रता है, एलिजिबिलिटी दी गई है, उसको आप ध्यान से पहले से रीड कर लें, उसके बाद ही अपना फॉर्म है जो अप्लाई करें। उसमें दोस्तों अभी भी अगर आपने फॉर्म भर दिया, गलती कर दी है, तो आप है जो अभी से इसके लिए है जो करेक्शन कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। तो इसके लिए क्या करना है कि मान लो आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत आपको दो हज़ार रुपये की किस्त मिलती है और अगर आपने फॉर्म भर दिया है और फॉर्म भरने में दोस्तों आपने वहाँ पर किसान की कोई भी कैटेगरी है जो सेलेक्ट नहीं की है, तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको 10 परसेंट यानी कि मान लो आप अदर कैटेगरी से आप अप्लाई करते हैं तो आपको 50 परसेंट अनुदान मिलने वाला है। और अगर आप लघु एवं सीमांत कृषक श्रेणी से आवेदन करते हैं तो बिल्कुल आपको यहाँ पर है जो साठ परसेंट अनुदान है वो मिलने वाला है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था उसमें भी दे रखा है और ऑफिशियल साइट है उसमें भी दे रखा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। एक मैं आपको यहाँ पर वैसे इसके बारे में यहाँ पर जो ऑफिशियल पोर्टल है उस पर दे, कुछ भी नहीं दे रखा है, लेकिन जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें बिल्कुल वहाँ पर बताया गया है कि आपका जो जन आधार कार्ड है, यहाँ पर देख सकते हो आप आवेदन पत्र के साथ जो जरूरी डॉक्यूमेंट जिसमें आधार कार्ड और जन आधार कार्ड दोनों हैं, तो आपको क्या करना है अपने जन आधार कार्ड में, मैं यहाँ पर दोस्तों आपको वो अलग से वीडियो में अगर आप इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो बात बता दूंगा कि कि अपने जन आधार कार्ड में लघु एवं सीमांत कृषक की जो श्रेणी है उसको कैसे आप है जो करेक्शन कर सकते हैं, वहाँ पर कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो अगर आपने अपने जन आधार कार्ड में जो किसान की श्रेणी है यानी कि जो जन आधार कार्ड में जो परिवार की महिला मुखिया है या फिर जो परिवार का मुखिया है उसमें अगर आपने लघु और सीमांत कृषक श्रेणी वहाँ से अपडेट नहीं की है तो बिल्कुल वहाँ पर है जो आपको 50 परसेंट अनुदान ही दिया जाएगा। हो सकता है वो चालीस हज़ार तक ही मिले। तो बिल्कुल आपके इसके लिए दोस्तों आपको है जो अपने जन आधार कार्ड में जो, जो किसान लघु एवं सीमांत कृषक की श्रेणी है वो आपको अपडेट करना है, तभी आपको है जो वहाँ पर पूरा लाभ है वो मिल पाएगा उस कैटेगरी का, यानी 60 परसेंट लाभ है वो मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको बता देता हूँ काफ़ी सारे किसान ऐसे भी हैं जो कि अपनी जमाबंदी नकल है वो छः माह से पुरानी लगा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप छः माह से अधिक पुरानी वाली वहाँ पर लगा रहे हो तो बिल्कुल आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसके लिए आप क्या करें, कंप्यूटर जनरेट आप है जो नई वाली जमाबंदी निकालें और निकाल करके दोस्तों जो, जो भी आपका संबंधित पटवार है वहाँ से पटवारी द्वारा आप है जो नक्शा बनवाएं और वो नक्शा और जमाबंदी दोनों आप है जो एक पीडीएफ के रूप में वहाँ पर आप पोर्टल पर है जो अपडेट कराएं, तभी दोस्तों आपको है जो पूरा लाभ मिल पाएगा। इसके अलावा जिस भी कैटेगरी से आप आवेदन कर रहे हैं वो कैटेगरी आपके जन आधार कार्ड में है जो आप पहले से अपडेट कर रहे हैं। इसके अलावा आपके जन आधार कार्ड में मोबाइल नंबर और जो आपने कैटेगरी, जिस कैटेगरी से आपने अप्लाई किया वो वहाँ पर है जो अपडेट कर दें, तभी आपका फॉर्म है जो रिजेक्ट नहीं होगा। अब आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि अगर आप लघु सीमांत कृषक श्रेणी से हैं और आपको जन आधार कार्ड में ये कैटेगरी अपडेट करना नहीं आता है तो आप इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा अगर कमेंट करेंगे तो इसके लिए मैं एक से अलग से वीडियो है जो उपलब्ध करवा दूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि अब आपको जानकारी समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.